लोग नहीं थे, आम जनता नहीं थी। ये अगर कहा जाए तो बीजेपी के गुंडे थे, मैं कहूँगा सीधी बात। ये 2024 नहीं, इन्हें अभी सपना देखना होगा 20 साल तक इस राज्य की सत्ता में काबिज होने के लिए।
बीस साल तक बीजेपी नहीं
निश्चित रूप से दावे के साथ कहता हूँ, मैं भी रहूँगा, आप भी रहेंगे। हमारे युवा जो सपना संजोए हैं उनका सपना पूरा होगा और जहाँ जहाँ जिस विभाग में जितने भी रिक्त पद हैं सभी को भरा जाएगा, नई नियुक्तियाँ भी और निकाली जाएंगी।
वादा तो हर साल 5 लाख नौकरी का था, वो पूरा हो पाएगा कि?
हर साल 5 लाख नौकरी का कोई वादा अगर हो तो हमें बता दें आप। ऐसा नहीं था कि हर साल हम 5 लाख नौकरी देंगे।
29 दिसंबर को jharkhand सरकार के एक वर्ष पूरे हुए। सरकार ने एक वर्ष पूरे होने के बाद जश्न मनाया। सरकार दूसरे वर्ष में अभी काम करना शुरू ही की थी कि बीजेपी की तरफ से लॉ एंड ऑर्डर पर सरकार को लगातार घेरा जा रहा है। इसी मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ jharkhand सरकार के मंत्री मिथिलेश ठाकुर हैं। मंत्री जी, आप लोगों ने एक साल का जश्न मनाया, उपलब्धियां गिनाई, कई चीज़ों का शिलान्यास हुआ, उद्घाटन हुआ। दूसरे साल के में आप लोग पहुंचे ही थे कि जिस तरह से बीजेपी लॉ एंड ऑर्डर पर आप लोगों को घेर रही है, सवाल उठा रही है, तो क्या लगता है कि सचमुच jharkhand में लॉ एंड ऑर्डर फेल?
देखिए, बीजेपी क्या कर रही है, कह रही है, उससे हम कहीं उस पर ध्यान नहीं देते हैं। हम अपने काम में विश्वास रखते हैं और हम जनता से सर्टिफिकेट मांगते हैं और जनता ने बता दिया है कि जनता को इस सरकार पर पूरा भरोसा और विश्वास है। बड़ी बड़ी डींगें हाँक रही थी भारतीय जनता पार्टी के लोग कि हम भारी बहुमत से दुमका की सीट जीतेंगे, बेरमो की सीट जीतेंगे। कहाँ गया उनका बड़बोलापन? सरकार गिरा देंगे, जनवरी में हमारी सरकार बन जाएगी। हम उसका भी इंतज़ार कर रहे हैं कि जनवरी अब शुरू हो गया, कब सरकार बन जाएगी इनकी। हम अपने काम को भली भांति निभा रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री सभी विभागों पर पूरी अपनी पैनी नज़र बनाए हुए हैं और जहाँ तक आपराधिक घटनाओं की बात है तो आपराधिक घटनाएं निश्चित रूप से कुछ हुई हैं, कुछ जघन्य अपराध भी हुए हैं, लेकिन उसका भी जल्द से जल्द उद्भेदन कर लिया जाएगा और जो भी इसके पीछे जो भी जिनकी संलिप्तता है वो उनका चेहरा उजागर होगा और उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाई जाएगी। इस पर सरकार पूरी तरह से गंभीर है।
लेकिन बीजेपी बोल रही है कि ये तो लोगों का गुस्सा ही है कि किशोरगंज में जिस तरह से मुख्यमंत्री का काफिला गुजर रहा था और जो घटना घटी, वो आम लोग थे जो अपना विरोध प्रकट कर।
देखिए, आम लोग अगर विरोध प्रकट करना चाहते तो अगर आम जनता का आक्रोश, आम जनता का विरोध होता तो माननीय मुख्यमंत्री निकले थे प्रोजेक्ट से और रास्ते में बहुत सारे इलाके पड़ते हैं, किशोरगंज का इलाका जो आम तौर पर भीड़ भाड़ वाला इलाका रहता है, वहाँ हमेशा ट्रैफिक जाम की स्थिति रहती है, वैसे इलाकों को, वैसे जगह को चुना गया एक सुनियोजित तरीके से कि उस जगह पर 10-20 लोग भी, 50 लोग भी उस प्रवृत्ति के, गुंडा प्रवृत्ति के लोग इकट्ठे होंगे तो लगेगा कि हजारों की भीड़ है। गुंडे प्रवृत्ति के लोगों को वहाँ प्लांट किया गया था और उस जगह को पूर्व नियोजित एकदम साजिश के तहत उस जगह को चुना गया था। और ये सारा दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, बहुत जल्द इसका खुलासा हो जाएगा। और कौन से हाथ इसके पीछे थे, कौन सा दिमाग इसके पीछे काम कर रहा था, ये भी बहुत जल्द खुलासा इसका हो जाएगा। और लोकतंत्र में इस तरह का, इस तरह की जो आ, कारनामे हैं, ये कहीं से भी लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। कल आज हमारी यहाँ सरकार है, दूसरे राज्यों में कहीं इनकी भी सरकार है, केंद्र में इनकी भी सरकार है। अगर ये परिपाटी आगे बढ़ी तो बहुत बड़ा खतरा है इस लोकतंत्र के लिए।
लेकिन इस तरह से सवाल उठाया जा रहा है और बीजेपी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि लोगों का गुस्सा था और यही वजह है कि ये सब सीन बना। अब बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उसमें कई लोग बेकसूर
लोग नहीं थे, आम जनता नहीं थी। ये अगर कहा जाए तो बीजेपी के गुंडे थे, मैं कहूँगा सीधी बात। और बीजेपी के द्वारा वहाँ उनको प्लान किया गया था और जगह जानबूझकर उस तरह का चुना गया था। मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि बहुत जल्द असली चेहरा भी सामने आ जाएगा कि कौन इसके पीछे साजिश करता कौन था, और उस समय इनके पास कोई जवाब नहीं होगा।
अच्छा, वो लोग बोल रहे हैं इतनी तेजी और मांझी में जिस तरह से घटना घटी उस मामले के आरोपी को पकड़ने में पुलिस क्यों नहीं दिखा?
अरे अपने समय के मामलों को ये देख लें। और पुलिस आज बैठी भी नहीं है। कुछ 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 ऐसी आपराधिक घटनाएं होती है जिनके उद्भेदन में विलंब होता है। इस घटना का भी उद्भेदन होगा। दिन रात हमारी पुलिस की टीम लगी हुई है और इसका उद्भेदन होगा और इसके पीछे भी जो साजिश है वो भी, उसका भी पर्दाफाश होगा बहुत जल्द।
अच्छा, डीवीसी के मामले को लेकर सरकार पत्र लिख रही है। रघुवर दास ने जिस तरह से एक चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि वो अपने सभी पैसे दे चुके हैं, बकाया कुछ भी नहीं।
तो जब चैनल को इंटरव्यू देते हैं तो सरकार को भी उसकी प्रति उपलब्ध करा दें कि अपने समय का उनका पूरा बकाया पूरा जीरो जीरो हो चुका है, इसका एक वो उसकी एक कॉपी तो उपलब्ध करा दें सरकार को। वो चैनल को इंटरव्यू देने से नहीं काम चलेगा। सरकार बन के पाँच हज़ार करोड़ रुपया तीन महीने चार महीने में बकाया हो गया, ये कहीं से भी ये नहीं लगता है कि ये इसमें कहीं से सच्चाई है। उनका बकाया था और किसी का बकाया रहे। आज उनके समय में क्यों इस तरह का थ्रेटनिंग नहीं दिया जाता था डीवीसी की ओर से? ये भी तो जनता देख रही है, समझ रही है कि किसके इशारे पर ये काम हो रहा है। ये सारा केंद्र सरकार में जो बैठे लोग हैं, जो इस राज्य को लूटने की एक योजना बनाकर बैठे थे। एक रिमोट कंट्रोल मुख्यमंत्री यहाँ बनाया था और सोचा था कि फिर हमारी सरकार काबिज हो जाएगी। इनकी मंशा सफल नहीं हुई, इसलिए सरकार को इस अस्थिर करने में, इस राज्य की जनता के हक अधिकार का हनन करने में पूरी तरह से कोई भी कसर नहीं छोड़ रही है केंद्र की सरकार, भारतीय जनता पार्टी के लोग। और लेकिन उनकी ये मंशा कभी भी सफल नहीं होगी। वो दूसरे राज्यों में, एक आध राज्यों में इनका प्रयोग सफल हो गया, जहां इन प्रकरण प्रकरण ये खरीद फरोख्त करके, यानी हजारों करोड़ रुपया का इनका फंड है इनके पास कि जिस राज्य को चाहेंगे हम पैसे से, लेकिन यहाँ हमारे राज्य के जनप्रतिनिधि बिकाऊ नहीं हैं, ये इन्हें समझ लेना होगा। और हमारे राज्य की सरकार ये नहीं, ये, ये 2024 नहीं, इन्हें अभी सपना देखना होगा 20 साल तक इस राज्य की सत्ता में काबिज होने के लिए।
बीस साल तक बीजेपी नहीं आया।
निश्चित रूप से दावे के साथ कहता हूँ, मैं भी रहूँगा, आप भी रहेंगे।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, आप चूँकि आपके, आप जिस विभाग के मंत्री हैं उसका सवाल नहीं है, चूँकि सरकार के प्रतिनिधि के तौर पे ये सवाल आपसे कि सरकार ने जिस तरह से कहा है कि 2021 का जो वर्ष है वो नियुक्ति का वर्ष रहेगा, तो क्या जो युवा पिछले कई दिनों से आंदोलन कर रहे हैं या फिर इंतजार कर रहे हैं कि अब वैकेंसी निकलेगी, सरकार आश्वस्त करती है कि हाँ अब बहुत वैकेंसी निकलने वाली है, आप लोग तैयार?
इस पर पूरी तरह से कार्य योजना बनाई जा रही है और निश्चित रूप से हमारे युवा जो सपना संजोए हैं उनका सपना पूरा होगा। और जहाँ जहाँ जिस विभाग में जितने भी रिक्त पद हैं सभी को भरा जाएगा, नई नियुक्तियां भी और निकाली जाएंगी, पुलिस की बहाली होगी, वन विभाग में बहाली होगी, हर तरह से यहाँ जो हमने वादे किए हैं उन वादों पर हम पूरी तरह से खरा उतरेंगे। और यहाँ के युवाओं को, जो हमारे शिक्षित बेरोजगार युवा हैं, उनको निराश नहीं होना पड़ेगा। यहाँ के मजदूर, यहाँ के किसान, सभी पर निगाह है हमारी सरकार की और सभी को के विकास के लिए काम करेगी हमारी सरकार।
वादा तो हर साल 5 लाख नौकरी का था, वो पूरा हो पाएगा कि कोशिश किया जाएगा कि उससे भी पूरा?
हर साल 5 लाख नौकरी का कोई वादा अगर हो तो हमें बता दें आप। ऐसा नहीं था कि हर साल हम 5 लाख नौकरी देंगे। हमने कहा था कि हम 5 लाख नौकरियां देंगे, हाँ, और हमारी पूरी कोशिश है। और हमने ये नहीं कहा था कि हम प्राइवेट सेक्टर से लेके हर एक तरह से नियोजित करेंगे लोगों को, और हम नियोजित करेंगे, ये हमें विश्वास है और हम उस पर काम कर रहे हैं।
ये थे हमारे साथ पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि 2021 का जो वर्ष है वो नियुक्ति का वर्ष होगा और उसी रोड मैप के साथ सरकार अब काम कर रही है। अपने सहयोगी विवेक आर्यन के साथ Sunny sharad, the follow up, ranchi.
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.